हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में, जहां हम बात करते हैं electronics की। तो यार Semiconductor Physics में फिर से एक नया लेक्चर लेके आ गया हूं मैं, और इस लेक्चर में मैं बात करने वाला हूं forward biasing की। जी हाँ, डायोड्स के बारे में हम ऑलरेडी काफ़ी कुछ जान चुके हैं पिछले कुछ लेक्चर्स में, और उसमें हमने काफ़ी सारे करंट की प्रॉपर्टीज़ देख ली है, पीएन जंक्शन कैसे फॉर्मेशन होता है, माइनॉरिटी मेजॉरिटी चार्ज कैरियर सब देख लिया है। तो यहाँ पे एक मैंने बेसिक एक पीएन जंक्शन बनाया है, यहाँ पे पी साइड है तो मेजॉरिटी होल्स होंगे, माइनॉरिटी इलेक्ट्रॉन्स होंगे, यहाँ पे एन साइड है तो मेजॉरिटी इलेक्ट्रॉन्स होंगे, माइनॉरिटी होल्स होंगे। और यहाँ पे क्या होगा इक्विलिब्रियम में, यहाँ पे डिफ्यूजन होगा जिसके कारण से यहाँ पे होल्स यहाँ डिफ्यूज होंगे तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्जेस आ जाएंगे, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स इस साइड डिफ्यूज होंगे तो यहाँ पे निगेटिव चार्जेस आ जाएंगे। और ये निगेटिव चार्जेस के कारण और ये निगेटिव पॉजिटिव जो चार्जेस के कारण क्या हो जाएगा, यहाँ पे कोई चार्ज कैरियर प्रेजेंट नहीं हुआ, कोई भी चार्ज कैरियर नहीं है यहाँ पे, सिर्फ चार्जेस प्रेजेंट है इमोबाइल आयंस के कारण। इसके कारण से क्या आएगा, एक बिल्ट इन पोटेंशियल जनरेट हो जाएगा इस डिप्लीशन रीजन में, और ये बिल्ट इन पोटेंशियल क्या करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेगा। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या मैं बोल सकता हूँ, ई ऑफ स्पेस चार्ज। तो जो डिप्लीशन विड्थ है उसको स्पेस चार्ज रीजन भी बोलते हैं हम। तो इसके बाद क्या होगा कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये जो होल्स हैं, इनका फर्दर डिफ्यूजन नहीं होगा, और यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स का फर्दर डिफ्यूजन नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे एक पोटेंशियल उसको दिख रहा है। तो इस लेक्चर में हम ये सब हमने देख लिया है ऑलरेडी, आप जानते हो, बस जस्ट एक क्विक रिवीजन मैंने किया। और इस लेक्चर के बारे में हम बात करेंगे biasing के बारे में कि यार biasing होता क्या है। तो ये हम biasing के बारे में जानेंगे। एग्जैक्टली biasing हम तो पहली बार सुन रहे हैं, बहुत सारे लोग पहली बार सुन रहे होंगे जो इलेक्ट्रिकल सर्किट्स पे ज़्यादा फोकस करते हैं। electronics में अभी तक हमने भी जो पढ़ा है biasing हमने सुना नहीं है, नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ में भी ट्वेल्थ में भी biasing सुना नहीं इतने इलेक्ट्रिकल सर्किट्स में भी, बस हम वोल्टेज सोर्स लगा देते हैं। तो ये biasing क्या है अलग से, तो ये कॉन्सेप्ट हम जानेंगे, ये सेमीकंडक्टर में ही क्यों आया biasing का कॉन्सेप्ट। फिर हम देखेंगे forward bias के वर्किंग में, यार बहुत सारे लोग तो पढ़ रहे होंगे forward bias रिवर्स बायस पढ़ते ही होंगे इंजीनियरिंग में या ट्वेल्थ में भी, तो उसमें क्या मिसकंसेप्शंस है, क्या गलत, बहुत सारे जगह कुछ भी पढ़ा देते हैं, कुछ भी बता देते हैं इजी होने के कारण या लॉजिकल लगता है तो कुछ भी बता देते हैं, तो वो मिसकंसेप्शंस में उसके बारे में भी बात करूंगा। उसके बाद एक्चुअल वर्किंग क्या है forward bias का वो बताऊंगा, ऑफकोर्स मिसकंसेप्शन बता रहा हूं तो उसके बाद एक्चुअल वर्किंग तो बताऊंगा ही। और उसके बाद थोड़ा बहुत मैथ्स के साथ खेलेंगे, करंट वगैरह का डेरिवेशन देखेंगे, क्योंकि मैथ्स नहीं है तो फिर इंजीनियरिंग तो है ही नहीं। तो बने रहिए अंत तक वीडियो से, ताकि आपको ये सारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं, सारे मिसकंसेप्शंस हैं, सारे दूर हो जाएं इस इस लेक्चर में, बस एक लेक्चर में, और आपको पूरा जो forward bias का कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ जाए। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि biasing होता क्या है।
तो यार biasing, बायस, तो बायस मतलब क्या, हिंदी में समझो तो क्या बोलते हैं, पक्ष लेना, किसी की तरफ झुकाव होना, किसी का फेवर करना, ठीक है। तो बायस का मतलब यही है कि आप किसी को फेवर कर रहे हो, किसी चीज का पक्ष ले रहे हो। अब स्टूडेंट्स भी, स्टूडेंट टीचर में भी होता है, कुछ कुछ टीचर्स जो हैं कुछ कुछ स्टूडेंट्स को ज्यादा मार्क्स दे देते हैं, ठीक है, कुछ कोई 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 स्टूडेंट्स को कम मार्क्स दे देते हैं सेम ही लिखने पे, तो वहां क्या करते हैं टीचर्स बायस हो जाते हैं। तो यहाँ पे वैसे तो biasing गलत चीज है, बट सेमीकंडक्टर में अगर हम biasing नहीं करेंगे ना तो हम बंदे को यूज ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इक्विलिब्रियम स्टेट में हमने क्या देखा था, हमने देखा था पिछले प्रीवियस लेक्चर्स में कि यहाँ पे क्या हो जाता है, I drift is equal to I diffusion हो जाता है, और इसके कारण से करंट क्या हो जाता है, जीरो। तो यहां से कुछ करंट ही फ्लो नहीं होगा। तो करंट फ्लो कराने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको, इसको बायस देना पड़ेगा, इसको कुछ biasing करनी पड़ेगी। तो उसके कारण से क्या होगा, यहाँ पे करंट फ्लो होगा, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूं, उसको forward bias देता हूं। तो biasing दो तरह के होते हैं, एक फॉरवर्ड forward bias और एक रिवर्स बायस, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम सिर्फ forward bias के बारे में बात करेंगे। तो forward bias में हम क्या करते हैं, कुछ फॉरवर्ड इसको फेवर कर रहे हैं, इस, इसके लिए हम भलाई करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, पी साइड को हम positive terminal of the battery दे देते हैं और एन साइड को हम negative terminal of the battery दे देते हैं, ठीक है। और इसको हम बोलते हैं वी अप्लाइड, ओके। तो ये जो सप्लाई हमने दिया है वी अप्लाइड, वो इस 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 टाइप के कॉन्फ़िगरेशन के क्यों हम क्या बोलते हैं, forward bias. तो forward bias के कारण से क्या होगा ये हम देखते हैं। तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव कुछ पोटेंशियल है, तो ये क्या होंगे, होल्स रिपेल होंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स अट्रैक्ट होंगे, ठीक है, इस साइड। तो क्योंकि यहाँ पॉजिटिव है तो like charges repel each other, तो होल्स रिपेल होंगे और इलेक्ट्रॉन्स अट्रैक्ट होंगे। तो यहां से होल्स रिपेल होंगे तो होल्स किधर चले जाएंगे, इस साइड पे। इसको इतना फोर्स मिलेगा, इसको इतना पोटेंशियल मिलेगा कि ये वीबीआई को क्रॉस करके चले जाएंगे, ठीक है। जैसे जैसे हम ये वोल्टेज बढ़ाएंगे वैसे वैसे ये करंट बढ़ते जाएगा और यहां से ढेर सारे होल्स इधर जंप कर जाएंगे, क्योंकि अब इसमें जंप करने की क्षमता बढ़ जाएगी। अब सिमिलरली यहाँ पे निगेटिव दिया है तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये रिपेल होंगे, तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इसको मैं रेड से ले लेता हूं, तो ये इलेक्ट्रॉन्स इधर जंप हो जाएंगे, ठीक है। और ये येलो है ना हमारा, ठीक है, ये येलो ही लिख कर देता हूं मैं होल्स को, तो इलेक्ट्रॉन्स इधर जंप कर जाएंगे, ठीक है। तो जो ओवरऑल करंट होगा वो क्या हो जाएगा, इस डायरेक्शन में, ठीक है, ओवरऑल करंट इस डायरेक्शन में होगा।
बट यार ये ना, ये सब दिखने में तो बहुत सही लग रहा है, लॉजिकल भी लग रहा है, बट ये गलत है, ये कॉन्सेप्ट ही पूरा गलत है। ओके, ये लॉजिकल लगता है बट ये करंट की डायरेक्शन वगैरह जो बनाई है बहुत एकदम सेम है, बट ये जो कॉन्सेप्ट है कि हम ये जो वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं इसके कारण से इसको कुछ फोर्स मिल रहा है और ये जो बिल्डिंग पोटेंशियल है, जो एक इसको बैरियर पोटेंशियल है, उसको वो जंप कर पा रहा है इसके कारण से। बट ऐसा कुछ नहीं होता है, बिकॉज ये जो हम जो भी फोर्स और इसकी बात कर रहे हैं वो तो ड्रिफ्ट करंट है ना, ठीक है। ड्रिफ्ट करंट हमने क्या बोला था, क्यू एन म्यू एन या म्यू पी ई। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे हम देंगे वैसे वैसे ड्रिफ्ट करंट होगा। बट आपने सुना होगा या नहीं भी सुना होगा तो आज जान लो, डायोड में ड्रिफ्ट करंट नेग्लिजिबल होता है, कुछ भी नहीं, बहुत कम होता है। ये जो मेन करंट होता है डायोड में वो होता है डिफ्यूजन करंट, हमने देखा था दो लेक्चर पहले। तो डिफ्यूजन करंट किस लिए होता है, change in carrier concentration, del N by del X या del P by del X, इसके कारण से होता है डिफ्यूजन करंट। तो यहां पे ये जो बैटरी है ना, बस उसको एक बायस कर रहा है, ठीक है। आप मेटल्स के केस में, हमने मेटल्स के केस में भी देखा था, जो कंडक्टर्स के केस में हम क्या करते हैं, ये रेजिस्टेंस है, मेटल मतलब रेजिस्टेंस, उसको बैटरी सप्लाई किया तो यहां से करंट फ्लो होता है V is equal to I R, ठीक है। तो यहां पे भी इसको biasing बोलना चाहिए था, ठीक है। यहां पे इसको biasing क्यों नहीं बोला, क्योंकि यहाँ पे भी बैटरी प्रोवाइड करें, यहाँ पे भी रजिस्टर को खुला छोड़ दो तो कोई करंट फ्लो नहीं होगा, सेमीकंडक्टर को भी खुला छोड़ दो कोई करंट फ्लो नहीं होगा। बट यहाँ पे जब बैटरी सप्लाई दिया तो यहाँ पे इसको biasing नहीं बोलते, यहाँ पे इसको पावर सप्लाई बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इस वोल्टेज के कारण यहाँ पे करंट दौड़ रहा है और वो करंट कौन सा है, ड्रिफ्ट करंट है, due to the drift velocity of electrons. But यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे जो करंट है वो डिफ्यूजन करंट दौड़ रहा है और वो डिफ्यूजन करंट को बस फेवर करने के लिए ये वोल्टेज सोर्स डाला है, ठीक है। इसका ज्यादा ऐसा कुछ रोल नहीं है, मतलब ऑफ कोर्स करंट इस पे डिपेंडेंट तो है, बट मेजरली ये डिफ्यूजन के कारण से हो रहा है करंट, ठीक है। तो वो हम समझेंगे क्यों, इसलिए इसको biasing बोलते हैं, इसको एग्जैक्ट पावर सप्लाई नहीं बोलते, बस बायस किया है, बस इसको थोड़ा सा आपने फेवरेबल कंडीशन दे दिया, बाकी का काम डायोड खुद से कर रहा है। अब वो कैसे काम कर रहा है, ठीक है, वो हम आगे देखते हैं कि डायोड खुद से कैसे काम कर रहा है, उसको क्या हो रहा है, कैसे कैसे उसको उसमें से करंट जा रहा है, वो हम देखेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। होप सो आपको अभी सब थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा होगा, बिकॉज मैं भी जब ये सब जाना ना तो मेरी भी आंखें खुल गई थी, वाह ये क्या है। तो अब जानते हैं, हम थोड़ा बैंड डायग्राम के बारे में बात करते हैं। तो आपके पास, आपने ये हमने देखा था कि ये पोटेंशियल का एक डायग्राम है, यहाँ पे पी साइड, ये एन साइड, ये हमने तीन चार लेक्चर पहले देखा था, ठीक है। मैं आ, आई बटन में आपको लिंक दे दूंगा ये कहाँ पे देखा था हमने। तो यहाँ पे क्या है, पी साइड पे पोटेंशियल लो होगा, एन साइड पे पोटेंशियल ज्यादा होगा, क्योंकि ये हमने ऊपर देखा है कि ये निगेटिव है और ये पॉजिटिव है, तो पी साइड पे कम है और एन साइड पे ज्यादा है। अब देखो क्या होगा, अब हमने यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल अप्लाई किया है, ठीक है। तो पॉजिटिव टर्मिनल अप्लाई किया है तो यहाँ पे क्या होगा, तो with respect with respect to N side ये पी साइड का पोटेंशियल बढ़ जाएगा। या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि यहाँ पे पी का बढ़ गया और एन का कम हो गया क्योंकि एन को निगेटिव दिया है। बट हम ये ये रेफरेंस है तो हम ये जो ये जो गैप है उसको यहाँ पे भी हम डाल सकते हैं। तो, तो with respect to this N अगर मैं एन को कांस्टेंट रखूं तो ये जो है ये पी सपोज इतना बढ़ गया, ठीक है, इतना बढ़ गया। तो पहले जो VBI था वो इतना था, ये VBI था, सॉरी इसको मैं अपने नॉर्मल व्हाइट वाले कलर से कर देता हूं जो ग्रे कलर है, सॉरी, ये VBI था नॉर्मल हमारा, ठीक है। अब क्या है ये, अब येलो ले लेता हूं। अब ये जो है ये इतना ही बचा है जंक्शन। पहले जंक्शन पे कितना वोल्टेज था, VJ is equal to VBI था। अब VJ is equal to क्या है, तो VJ is equal to VBI minus some V applied, ठीक है, माइनस सम V applied. तो यहां पे ये जो है पोटेंशियल कम हो गया, ठीक है, जंक्शन पोटेंशियल कम हो गया। अब हम बात करते हैं कि इसके कारण से जो बैंड डायग्राम है उस पे कैसे असर पड़ेगा, ठीक है। तो अब बैंड डायग्राम पे कैसे असर पड़ेगा ये हम देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक पीएन जंक्शन बना लेता हूं और उसका बैंड डायग्राम बना लेता हूं। तो यहाँ पे सपोज पीएन जंक्शन है, बहुत रफ बना रहा हूं मैं, ठीक है, और ये बैंड डायग्राम है। बैंड डायग्राम कुछ इस तरह से होती है, ये ऐसे, ठीक है, और यहाँ पे कुछ फर्मी लेवल है, ये फर्मी लेवल है जो कि इक्विलिब्रियम कंडीशन में कांस्टेंट रहती है, ये हम सबको पता है। अब क्या कर रहे हैं हम, पोटेंशियल बढ़ा रहे हैं, तो ये क्या होता है, E is equal to energy is equal to Q into V, तो ये माइनस एक साइन देता है, ठीक है, तो इसलिए सब कुछ उल्टा हो गया है, ठीक है, ऊपर के स्पेक्ट में सब कुछ। तो अगर पोटेंशियल बढ़ा रहे हैं तो एनर्जी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो अब ये जो एनर्जी है ये कम हो जाएगी, ठीक है, ये इस तरह से। और ये सपोज मैंने कांस्टेंट माना है क्योंकि ये विथ रिस्पेक्ट टू दिस मैं ये सब मेजर कर रहा हूं। सिमिलरली ये भी एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और ये मैंने एक साइड कांस्टेंट माना है। अब अब क्या होगा, ये पूरा का पूरा बैंड गैप जो है वो कम नहीं होगा, वो 1.1 ही रहेगा, बैंड गैप के साथ हम छेड़ नहीं रहे हैं, ठीक है। तो अब ये जो ये जो एनर्जी है वो कितना होगा, Q into V D, ठीक है, जो डायोड VD मतलब V है, सॉरी Q into V है। तो एक्चुअली जो VA है ना, V अप्लाइड, उसको हम डायोड वोल्टेज भी बोलते हैं VD, क्योंकि वही डायोड के अक्रॉस जाता है। बस इसमें इसमें भी हम देखेंगे आगे कि ये इतना डायरेक्टली नहीं जाता है, इसमें भी कुछ नॉन आइडियलिटीज हैं, वो सब हम बात करेंगे, अभी हम ये जान लेते हैं। तो अब इसमें देखो, इसमें क्या है, ढेर सारे क्वांटम स्टेट्स थे, ठीक है, और इसमें क्या थे, इलेक्ट्रॉन्स थे ड्यू टू सम, ये यहाँ पे मेजॉरिटी, यहाँ पे एन साइड है, ये एन साइड है और ये पी साइड है, तो यहाँ मेजॉरिटी क्या थे, इलेक्ट्रॉन्स थे, तो यहाँ पे हमारे इलेक्ट्रॉन्स थे, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन्स ऐसे थे। अब ये इलेक्ट्रॉन्स क्या है, जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, कम होते जाते हैं। ये हमको कैसे पता, जैसे जैसे ऊपर जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स कम होते जाएंगे, ये हमने पढ़ा था ना प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑक्यूपेशन, अगर आपको याद हो, F is equal to one upon one plus E to the power E F minus E by K T, ठीक है, sorry E minus E F by K T है, ये E minus E F by K T है, E minus E F by K T. तो यहां से देखो जैसे जैसे मैं ई बढ़ाऊंगा क्या होगा, ये टर्म बड़ी होगी, ये टर्म बड़ी होगी मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑक्यूपेशन क्या होगा, कम होगा। तो F of E is inversely proportional to E, मतलब एक्चुअली एक्सपोनेंशियल है ये तो। तो ये जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं वैसे वैसे ये कम होते जा रहा है, और कैसे कम हो रहा है, एक्सपोनेंशियली कम हो रहा है, ठीक है। तो ये यहाँ पे नीचे और ज्यादा होगा, यहाँ पे नीचे और इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा होंगे, और जैसे जैसे ऊपर जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स कम होते जाएंगे। तो अब देखो इनिशियली क्या है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में सिर्फ इतने इलेक्ट्रॉन्स ही यहाँ से यहाँ पास कर सकते थे, क्योंकि यहाँ पे इसको एक पोटेंशियल बैरियर दिख रहा है ये वाला। तो इनिशियली क्या है, सिर्फ ये जो इतने इलेक्ट्रॉन्स थे यही पास हो रहे थे, थोड़े बहुत यही इधर से इधर जा पा रहे थे। बट अब हमने क्या किया है, उसको पोटेंशियल दिया है कुछ forward bias में, तो अब क्या होगा, ये जो ये जो बैरियर है वो अब कम हो जाएगा, तो ये बैरियर ही कम हो जा रहा है। तो अब क्या है, अब इतने इलेक्ट्रॉन्स जो पहले जितने थे उतने, और अब इतने भी, ये भी अब पास हो जाएंगे। यहाँ पे भी एक आध इलेक्ट्रॉन बना देता हूं, नहीं तो आपको लगेगा कुछ भी नेग्लिजिबल है, क्यों एक्सपोनेंशियल है ये, ये पूरा ऐसे एक्सपोनेंशियल है, ठीक है, ये एक्सपोनेंशियल है। तो अब क्या हो गया, इसके कारण से क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन्स जो ये जो इलेक्ट्रॉन्स इधर से इधर जा रहे हैं वो क्यों जा रहे हैं, ड्यू टू डिफ्यूजन जा रहे हैं। डिफ्यूजन क्यों बोला मैंने, क्योंकि यहाँ पे क्या है, ढेर सारे इलेक्ट्रॉन्स है, यहाँ पे क्या है, ये पी साइड है, यहाँ पे बहुत मिनिमम इलेक्ट्रॉन्स है, तो इसके कारण से क्या होगा, डिफ्यूजन होगा, ठीक है, डिफ्यूजन होगा तो यहाँ पे जो करंट है वो बढ़ेगा, ओके। तो ये अब सिमिलरली होल्स के केस में, होल्स के केस में भी ऐसे, यहाँ पे ढेर सारे स्टेट्स हैं, ढेर सारे स्टेट्स हैं और यहाँ पे होल्स हैं, ठीक है, होल्स होल्स होल्स, और जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं होल्स क्या होते जाएंगे, धीरे धीरे कम होते जाएंगे। क्यों होल्स कम क्यों होते जाएंगे, क्योंकि ये होल्स क्या होता है, आ, ये वन अपॉन एफ ई, ठीक है, ये प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग होल्स और ये प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग इलेक्ट्रॉन्स, ये एफ, एफ ऑफ ई होता है और probability of finding holes one, one minus F of E. तो ये जैसे जैसे नीचे जाएंगे वैसे वैसे ये होल्स कम होते जाएंगे। तो पहले क्या थे, इतने ही होल्स जा रहे थे, पहले इतने ही होल्स इधर से इधर जा रहे थे, बट जैसे ही ये शिफ्ट हुआ पूरा लेवल, अब ये पूरा का पूरा होल्स का जो कंसंट्रेशन है वो नीचे शिफ्ट हो जाएगा। तो अब ये वाले जो भी है ना, अब ये वाले जो भी है वो भी नीचे शिफ्ट हो जाएंगे और ये भी पास हो जाएंगे, ठीक है। तो यहां से होल का कंसंट्रेशन भी बढ़ा। तो इससे मैं क्या लिख सकता हूं, अब आपने ये जो देखा था कि यहां पे सपोज मैं इलेक्ट्रॉन्स के लिए अगर बात करूं तो, तो मैं इस तरह से एक्सेस बनाता हूं, ठीक है। तो यहां पे सपोज ये बैरियर पे मैं इस साइड ही बना देता हूं ताकि आपको आसानी रहे समझने में, या होल्स के लिए बना देता हूं ताकि आपको बेटर समझ में आए। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे बैरियर पे जंक्शन पे अगर जीरो लिया है और यहाँ से एक्स डायरेक्शन में हम मूव कर रहे हैं, तो ओरिजिनली यहाँ पे जो नंबर ऑफ होल्स है वो क्या थे, पी एन जीरो थे। ये, ये हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था, ये क्या थे, पी एन जीरो, ठीक है। मतलब concentration of holes in N side due to thermal excitation in thermal equilibrium condition, okay. Thermal excitation के कारण जो होता है रूम टेम्परेचर पे, इतने ही थे माइनॉरिटी चार्ज करिए जो हमेशा प्रेजेंट होते हैं, जो कि ये हमारे पास N I square upon N D होता है, ठीक है, ये हमें पता है। अब इस, अब यहां से होल्स डिफ्यूज हो रहे हैं, तो होल्स डिफ्यूज जो हो रहे हैं, तो पहले होल्स कितने थे, यहाँ पे जंक्शन पे ढेर सारे होल्स आ जाएंगे, तो जंक्शन पे ढेर सारे होल्स आ जाएंगे। इसको हमने क्या डिनोट किया, P N of zero, junction पे टोटल नंबर ऑफ होल्स, ठीक है, ये पी एन जीरो। और ये अब धीरे धीरे क्या होना चलेंगे, ये रिकम्बाइन होना चालू कर देंगे और धीरे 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 ये एलपी डिफ्यूजन लेंथ के बाद ये पूरा ही रिकम्बाइन हो जाएंगे। और ये ड्यू टू डिफ्यूजन का दे, क्या देखा था हमने, holes due to diffusion, holes due to diffusion, ये क्या था हमारे पास, P N dash of zero, इन दोनों का गैप, ठीक है। टोटल, टोटल क्या देखा था, टोटल होल्स ये देखा था P N dash of zero plus P N zero, ये क्या था, पी एन ब्रैकेट वाला जीरो, ओके। ये हमने लास्ट लेक्चर में बहुत अच्छे से समझा है, ठीक है। तो यहां से मैं क्या लिख सकता हूं, P N dash of X is equal to, ये हो जाएगा P N dash of zero e to the power minus X upon L P. तो इस तरह से मैं लिख सकता हूं।
अब देखो ये इससे मैं क्या निकालता हूं, अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, ये नंबर ऑफ होल्स क्या है, बढ़ रहे हैं, ठीक है। जैसे ही मैंने ये नॉर्मल कंडीशन में, ये हम जानते हैं पिछले लेक्चर से मैंने ये बताया, अब नॉर्मल कंडीशन में ये है। अब मैंने क्या किया, वोल्टेज बढ़ाया, वोल्टेज बढ़ाया तो नंबर ऑफ होल्स यहाँ पे बढ़ गए। कैसे बढ़े, एक्सपोनेंशियली बढ़े, ठीक है। और वो एक्सपोनेंशियली ये गैप कितना है, Q इंटू वी डी, ठीक है। तो अब, अब हम देखते हैं कितने बढ़े। तो अब जो नंबर ऑफ होल्स हो जाएंगे उसको मैं कैसे लिख सकता हूं, पी एन ऑफ जीरो, पहले पी एन ऑफ जीरो मतलब टोटल होल्स, ठीक है। बट अब न्यू, न्यू कितने आएंगे, तो पी एन ऑफ जीरो, तो ये क्या है, P N of zero E to the power V D Q V D upon K T, ये ऐसे आएगा। ये कहां से लिखा मैंने, अब ये देखो पी एन ऑफ जीरो मतलब total number of holes in N side, ठीक है। पहले कितना थे, डिफ्यूजन के पहले कितने थे, डिफ्यूजन के पहले पी एन ऑफ जीरो थे, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर जितने प्रेजेंट थे अपने N I square upon N D इतने ही थे। बट अब ये जो है ये कितने हो गए, एक्सपोनेंशियली इंक्रीज हो गए due to this formula, due to this formula ये क्या हो गए, सम ई का फैक्टर डिवाइडेड बाय के टी। तो वो ई का फैक्टर कितने से बढ़ा, Q इंटू वी डी से, तो ये इस फैक्टर से हमेशा इंक्रीज होते हैं। बट यहाँ पे एक नॉन आइडियलिटी कांस्टेंट भी आता है, वो हम बाद में बात करेंगे क्या होता है। P N zero E to the power ये वी डी और ये Q को मैं नीचे ले जाता हूं तो क्या, क्या लिख सकता हूं, के टी बाई क्यू। तो ये V D upon eta K T by Q को क्या लिख सकता हूं मैं, वी टी, ठीक है, थर्मल वोल्टेज जो हमारा है। और ये ईटा क्या है, नॉन आइडियलिटी फैक्टर है, ये हम इसके बारे में बात करेंगे, नॉन आइडियलिटी फैक्टर, ओके, ये हो गया। तो अभी हम बात किए सिर्फ डिफ्यूजन के बारे में, ठीक है। तो डिफ्यूजन के कारण क्या होगा, ये जो नंबर ऑफ होल्स है या नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है वो क्या होंगे, बढ़ जाएंगे डिफ्यूजन करने वाले। और कितने से बढ़ेंगे, ये इस फैक्टर से बढ़ जाएंगे, जिसके कारण से क्या होगा, करंट भी बढ़ जाएगा। बट करंट के बारे में हम थोड़ी देर बाद बात करेंगे। अभी हम बात करते हैं कि जो ड्रिफ्ट है उसके कारण क्या होगा, उसका क्या होगा। तो अभी क्या था, डिफ्यूजन करंट बढ़ा, ठीक है। तो डिफ्यूजन करंट भी हम इस रेस्पेक्ट में लिख सकते हैं, तो ये मैं लिख ही देता हूं। तो जो डिफ्यूजन करंट है वो क्या हो जाएगा, आई डिफ्यूजन, ये हो जाएगा। इनिशियली कितना था, इनिशियली हमारे पास, so at equilibrium, at equilibrium I diffusion is equal to I drift, हम सबको पता है, ठीक है। और उसको हम क्या मान लेते हैं, आई जीरो, आई जीरो को हम मान लेते हैं आई डिफ्यूजन और आई ड्रिफ्ट जो इक्विलिब्रियम में रहता है। तो अब जो न्यू है In forward bias, in forward bias ये क्या हो जाएगा, आई डिफ्यूजन क्या हो जाएगा, पहले इतना था आई जीरो और अब कितने फैक्टर से बढ़ा, इस फैक्टर से बढ़ा है, तो इसको भी मैं e to the power V D upon eta V T से मल्टीप्लाई कर देता हूं, ठीक है। ये इतने फैक्टर से बढ़ जाता है क्योंकि ये एक्सपोनेंशियली इंक्रीज कर जाते हैं number of electrons due to this lowering of barrier potential, ठीक है। तो ये हमको समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं ड्रिफ्ट की। तो अब ड्रिफ्ट में हम क्या बात करते हैं कि सपोज मैं थोड़ा सा इसको साफ कर देता हूं ये एरिया, ताकि हम ड्रिफ्ट के बारे में बात कर सकें, ठीक है। तो ये हमारे पास ये है ऐसे बैरियर और ये वाला हमने अभी नीचे किया है, ठीक है। तो ड्रिफ्ट क्यों होता है? ड्रिफ्ट होता था माइनॉरिटी चार्ज कैरियर के कारण से, क्योंकि जो पोटेंशियल विड्थ है, जो पोटेंशियल बैरियर है, वो उसको सपोर्ट करता था उसके मूवमेंट को। तो यहाँ पे क्या थे, कुछ इलेक्ट्रॉन्स थे, ठीक है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कुछ थे यहाँ पे पी टाइप, पी साइड में, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स थे बहुत थोड़े बहुत थे। तो ये क्या हो जा रहे थे, इधर से इधर मूव हो जा रहे थे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स के लिए क्या है, stable state, lower state stable है, हायर स्टेट अनस्टेबल है, उसको ज्यादा ताकत लगानी पड़ती है उसको ऊपर जाने के लिए। नीचे जाने के लिए उसको ग्रेविटेशनल पुल्स ही समझ लो कि आदमी को नीचे जा, ऊपर जाने के लिए लिफ्ट की जरूरत है, नीचे जाने के लिए छत से कूद जाओ, नीचे पहुंच जाओगे। तो ये बस इसको ऐसे बस दिखा यहाँ पे कोई स्टेट है तो वो पहुंच जाएगा नीचे। तो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स के लिए कोई दिक्कत नहीं है। अब आपने क्या किया है, ये पहले यहां पे थे, ठीक है, अब आपने क्या किया है, पोटेंशियल रिड्यूस कर दिया है। तो अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट होंगे, तो वो इलेक्ट्रॉन जंप होंगे क्या, यहाँ पे चले जाएंगे। तो पहले भी चार पांच हो रहे थे, अभी भी चार पांच हो रहे हैं, तो पहले ऊपर थे अब नीचे हैं, तो भी इनको कोई दिक्कत नहीं है, तो भी ये चले जाएंगे। मतलब जो ड्रिफ्ट करंट है वो तो सेम ही रहेगा, चाहे आप forward bias ऊपर कर लो नीचे कर लो, वो सेम ही रहेगा, उसको कुछ फर्क नहीं, नहीं, नहीं पड़ने वाला है। तो इस, इस केस में क्या है, जो आई डिफ्यूजन है वो बढ़ जा रहा है, बट जो आई ड्रिफ्ट है फॉरवर्ड में भी, वो आई ड्रिफ्ट क्या होता है, सेम रहता है। तो यहाँ पे इसमें मैं क्या समझ सकता हूं कि जो आई ड्रिफ्ट है वो आई जीरो ही रहता है, ठीक है। बट इसमें छोटा सा ट्रिक है, ठीक है, छोटा सा क्या ट्रिक है कि हमने क्या बोला है, आई ड्रिफ्ट जो पहले था वही रहता है। बट देखो अगर आप बात करो कि अगर एक जंक्शन है, पीएन जंक्शन है, उसमें मैं क्या कर रहा हूं, एक forward bias अप्लाई कर रहा हूं, तो यहाँ पे कुछ पॉजिटिव दे रहा हूं और यहाँ पे निगेटिव दे रहा हूं। तो अब ये क्या होगा, यहाँ पे जो माइ जो माइनस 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 चार्ज है और यहाँ पे प्लस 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 चार्ज है, ठीक है। तो अब क्या हो गया, बैरियर पोटेंशियल कम हो रहा है। बैरियर पोटेंशियल कम हो रहा है मतलब जो विड्थ है वो भी कम हो रही है ना, ठीक है। बैरियर पोटेंशियल कम हो रहा है मतलब यहाँ पे VBI था, अब ये जो जंक्शन पे पहले क्या था, पूरा बिल्ट इन पोटेंशियल ही था, लेकिन अब क्या हो रहा है, इसमें एक V अप्लाइड भी आ गया है, तो जो जो जंक्शन है वो जंक्शन क्या हो गया है, VBI माइनस VA या VD, ठीक है, जो भी पकड़ लो। तो इसके कारण से क्या होगा, विड्थ भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि विड्थ का फॉर्मूला क्या है, टू एप्सिलॉन बाई क्यू। यहाँ पे क्या था, VBI था, VBI के जगह क्या लिखूंगा मैं, V junction one upon N A plus one upon N D, ठीक है। और यहाँ पे V जंक्शन क्या है, यहाँ पे लिखा ही है VBI माइनस VA, तो ये VBI माइनस VD पकड़ लो, डायोड वोल्टेज। ये दोनों को मैं इंटरचेंजेबली यूज कर रहा हूं, कोई भी यूज कर सकते हो आप, अप्लाइड या डायोड, इसमें थोड़ा सा अंतर है, क्या अंतर है बताता हूं। तो यहां देखो अब क्या हो गया, ये जंक्शन पोटेंशियल क्या हो गया, ये कम हो गया, तो विड्थ क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो विड्थ कम हो गई तो क्या होगा आप सोचो। तो पहले सपोज विड्थ ज्यादा थी, तो पहले अगर विड्थ इतनी थी तो यहाँ पे क्या था, इमोबाइल कैरियर्स बहुत ज्यादा थे, इमोबाइल। तो इमोबाइल कैरियर्स में क्या होता है, थर्मल इक्विलिब्रियम में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होल्स पेयर जनरेट होते हैं, और जैसे ही इलेक्ट्रॉन होल्स पेयर जनरेट होंगे वो होल्स इधर स्वीप हो जाते थे और इलेक्ट्रॉन्स इधर स्वीप हो जाते थे, क्योंकि वो उसको इलेक्ट्रिक फील्ड ही इस इस डायरेक्शन में मिल रही है, तो होल्स के लिए इधर और इलेक्ट्रॉन्स के लिए इसके उल्टे में जाते थे, तो उसको सपोर्ट करता था ये। अब हमने क्या किया, विड्थ कम कर दिया है, तो इलेक्ट्रॉन होल्स पेयर क्या होंगे, कम जनरेट होंगे, तो ये जो स्वेप्ट ऑफ चार्ज है वो कम होगा, मतलब आई ड्रिफ्ट क्या हो जाएगा, थोड़ा सा कम हो जाएगा, इतना भी नहीं, बहुत थोड़ा सा कम होगा। मैं इसको ऐसे रिप्रेजेंट करता हूँ, एकदम थोड़ा सा कम होगा, ठीक है, बट नेग्लिजिबल समझ लो, बट ये इफेक्ट है, ये फैक्टर है, इसलिए आपको बताया। अब हम बात करते हैं इसमें आगे कि करंट की इक्वेशंस क्या लिख सकते हैं इसके केस में, ठीक है। तो हमने एक्चुअल वर्किंग समझ ली, डायोड का forward bias में डिफ्यूजन करंट कैसे वेरी करता है, ड्रिफ्ट करंट कैसे वेरी करता है। तो अब हम बात करते हैं कि इसमें करंट के इक्वेशंस की बात करते हैं। तो टोटल करंट क्या हो जाएगा वो देखो अब। तो अब डायोड में जो टोटल करंट है आई टोटल, वो क्या है, ड्रिफ्ट करंट और डिफ्यूजन करंट हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में रहते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा I diffusion minus I drift, ठीक है। ये हमने लास्ट लेक्चर में भी देखा था, last two lectures back, I diffusion और आई ड्रिफ्ट पहले सेम था तो वो जीरो हो जाते थे, बट forward bias में क्या है, अभी सेम नहीं है, वो क्या है, I naught e to the power V D upon eta V T और यहाँ पे आई नॉट. तो यहाँ से जो आई डायोड, ऐसे में आई डायोड का जो करंट है वो निकल के आता है E to the power V D upon eta V T minus one. ये हमारा डायोड का ओवरऑल इक्वेशन निकल के आता है, ठीक है। I drift, I diffusion minus I drift, ठीक है। तो ये डायोड का इक्वेशन है। तो अब हम बात करते हैं एग्जैक्टली और कितने टाइप्स ऑफ करंट है, इसको और थोड़ा सा ब्रेक डाउन करते हैं। इस टर्म को मुझे बस ब्रेक डाउन करना है, ठीक है। इक्वेशन यही है, इक्वेशन नहीं चेंज होगा, बस मुझे ब्रेक डाउन करना है। हाँ, और मुझे ये ईटा के बारे में भी बात करना है, ये नॉन आइडियलिटी फैक्टर क्या है, नॉन आइडियलिटी फैक्टर। और ये वीटी हमें पता है, वीटी क्या है, के टी बाई क्यू, ये अराउंड 26 मिली वोल्ट होता है at room temperature, at three hundred kelvin room temperature. तो अब देखो ये जो वीडी है, एक्चुअली प्रॉब्लम यहां पे आ जाता है। वीडी क्या है, डायो वोल्टेज अक्रॉस जंक्शन है, वोल्टेज अक्रॉस जंक्शन है, ठीक है। तो इसमें क्या इशू आता है, जैसे ही कोई डायोड है, ये सपोज डायोड है, ये डायोड को एज अ सिंबल में बना रहा हूं, ठीक है। पीएन जंक्शन तो हमने बना लिया, जस्ट एज अ सिंबल ये रिप्रेजेंट कर रहा हूं। तो ये डायोड का हमने बैटरी से अप्लाई किया वी अप्लाई. तो अब यहां पे देखो, यहां पे क्या होगा, ये एक जंक्शन ही बना देता हूं क्योंकि मुझे कुछ समझाना है, ठीक है। तो यहां पे क्या होगा, यहां पे क्या है, P है और ये N है, तो ये forward bias है, तो यहाँ पे इसका कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस रहेगा। और यहाँ पे क्या है, डिप्लीशन विथ है, तो डिप्लीशन विथ का भी कुछ रेजिस्टेंस रहेगा जो कि काफी हाई रहेगा, और यहाँ पे भी कुछ रेजिस्टेंस रहेगा। तो ये तीनों एरियाज में कुछ रेजिस्टेंस रहेंगे। तो ये जो वोल्टेज है ना VA, वो थोड़ा बहुत ड्रॉप होके यहाँ पे VJ पे आता है, ठीक है। ये पूरा का पूरा नहीं आता है डायरेक्टली। तो ये जो ड्रॉप है इसको नॉन आइडियलिटी फैक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आइडियल डायोड के लिए ना, आइडियल डायोड मतलब क्या, जितना आपने अप्लाई किया वो पूरा का पूरा जंक्शन पे आपको चला गया और वीबीआई से माइनस हो गया, तो उसके लिए ईटा वन लेना है। बट अगर सपोज कुछ ड्रॉप है तो वो फैक्टर हमें कम करना पड़ेगा ना, वो वीडी को कम करना पड़ेगा, तो उसके लिए हम ईटा टू थ्री वो क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा, वो डिवाइस पे डिपेंडेंट है, वो डेटा शीट में दिया हुआ रहता है, एग्जाम में क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा। और आइडियल है तो उसको वन लेना है, चाहे जर्मेनियम हो या सिलिकॉन हो, ठीक है। तो ये नॉन आइडियलिटी फैक्टर है। अब हम बात करते हैं कि पीएन जंक्शन में थोड़ा हम जाएंगे डीप में कि कैसे पूरा करंट फ्लो होता है, थोड़ा इसको फील करेंगे। पढ़ाई हो गई है, अब बस फीलिंग बाकी है, देखो मजा आएगा। तो अब देखो ये हमारे पास जंक्शन है, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा बनाता हूँ। तो ये सपोज ये डिप्लीशन विड्थ है, ये पी टाइप है और ये एन टाइप है। तो यहाँ पे क्या है, ये होल्स मेजॉरिटी है और इलेक्ट्रॉन्स थोड़े बहुत हैं, ठीक है, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स मेजॉरिटी है और होल्स थोड़े बहुत हैं। तो इसको मैं कैसे रिप्रेजेंट करता हूँ, और इसको मैं क्या किया है, forward bias किया है, मतलब यहाँ पॉजिटिव और यहाँ निगेटिव। तो अब ये यहाँ पे एक ग्राफिकल रिप्रेजेंट हम करेंगे कि ये कैसे काम करता है। तो यहाँ पे सपोज मैंने एक्स एक्सिस ले लिया है, ठीक है, और ये जंक्शन को मैं ऐसे एक्सपैंड कर रहा हूं, जंक्शन को, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो क्या होगा, यहाँ पे अब माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स की हम बात करेंगे। माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स में सर आप क्यों इतना बिलीव कर रहे हो, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है। माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स में इसलिए बिलीव कर रहा हूँ क्योंकि यही माइन यहाँ पे जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स है वो एक्चुअली में बढ़ जा रहे हैं इन केस ऑफ डिफ्यूजन। तो ये क्या हो रहा है, ये होल्स डिफ्यूज होके इधर जा रहा है, तो ये होल्स के होल्स जब इधर जाएगा तो यहाँ पे क्या एक्ट करेगा, एज अ माइनॉरिटी ही तो एक्ट करेगा। तो जब भी हम डिफ्यूजन की बात करेंगे ना तो माइनॉरिटी की तो बात करनी ही पड़ेगी, क्योंकि ये मेजॉरिटी टू माइनॉरिटी फ्लो होता है, और जो जहां मेजॉरिटी है ना वो बाद में माइनॉरिटी भी बन जाता है, किस्मत बदलते देर नहीं लगती है जिंदगी में। तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही हो रहा है, यहाँ पे ये मेजोरिटी है, बहुत ही शानपट्टी कर रहा है, इसको मैंने फोर्स किया, बोला भाई तू जा जहन्नुम में, इसको मैंने एन टाइप में भेज दिया और ये बेचारा इलेक्ट्रॉन्स के साथ लड़ झगड़ के रिकम्बाइन कर गया, बट हमें क्या मिला, हमें करंट मिला। तो इंसान को क्या है, बस अपने आप से मतलब है, ये होल्स पे बेचारे पे क्या बीत रही है ना, इसको मतलब ही नहीं है, बेचारा इधर उधर जाके लड़ाई झगड़ा करके रिकम्बाइन हो रहा है यहाँ पे। बट ठीक है, हमें क्या, हम तो अब बात करते हैं कि ये माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स के ऊपर क्या बीत रही है। तो यहाँ पे होल्स है, यहाँ पे ये क्या मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स है, बहुत ही एकदम ताव में भाई मैं तो मेजोरिटी हूँ, मेरा तो बहुत हाई कंसंट्रेशन है, ठीक है, तो मेरा कंसंट्रेशन काफी हाई है, ठीक है। तो ये कंसंट्रेशन किसका है, होल्स का in P side with respect to X, ठीक है। अब जैसे ही यहाँ पे जंक्शन पे आया, जंक्शन पे तो कोई चार्ज कैरियर है ही नहीं, तो कुछ रिकम्बिनेशन वगैरह का झंझट ही नहीं है, तो ये कांस्टेंट रहेगा इसका कंसंट्रेशन। बट बेचारा जैसे ही आता है ना ये यहाँ पे इस साइड, तो ये क्या हो जाता है, इसको बहुत ही लड़ाई झगड़ा करना पड़ता है, इसको रिकम्बाइन होना पड़ता है, और ये सारे ऑलमोस्ट रिकम्बाइन हो जाते हैं। तो ये जितना बचता है, ये at the end LP distance के बाद कितना बचेगा, ये बचता है holes in N side zero, और ये क्या है हमारे पास, holes in N side X, ठीक है, सिंपल है। और इसको मैं क्या डिनोट करता हूं, holes in N side at zero time, ठीक है। और ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस क्या है वो बाद में लिखेंगे, नहीं तो ग्राफ पूरा और गजबज हो जाएगा। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉन्स की। तो इलेक्ट्रॉन्स के लिए अगेन मैं येलो ले लेता हूं, ये भी बोलेगा मैं तो बहुत ताव में हूं, मेरा तो बहुत हाई कंसंट्रेशन है एन साइड में, ठीक है। तो ये निगेटिव टर्मिनल बोलता है रुक तुझे बताता हूं, तू अभी जा पी साइड। तो ये पी साइड की तरफ जा रहा है, बट यहाँ पे इसका कंसंट्रेशन क्या है, कांस्टेंट है, तो यहाँ पे इसका कंसंट्रेशन है एन, एन साइड एक्स, ठीक है। यहाँ पे इसका कंसंट्रेशन क्या हो जाएगा, एन पी साइड जीरो, ठीक है। यहाँ पे कांस्टेंट रहेगा क्योंकि यहाँ पे कोई रिकॉम्बिनेशन नहीं हो रहा है, यहाँ पे इमोबाइल है। और ये जैसे ही इधर आएगा तो ये क्या हो जाएगा, ऐसे रिकम्बाइन हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा इतना, ये एन पी साइड जीरो, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया कंसंट्रेशन का खेल किस तरह से जा रहा है। जो मेजोरिटी है यहाँ पे वो इस साइड जाके माइनॉरिटी हो रहा है और रिकम्बाइन कर रहा है। तो यहाँ पे आपको पता चला क्यों हमने लास्ट लेक्चर में डिफ्यूजन लेंथ की बात की थी, रिकॉम्बिनेशन की बात की थी। तो यहाँ पे कुछ जो एलपी टाइम के बाद है ना, ये एलपी और इसका क्या हो जाएगा एलएन, इस टाइम के बाद से पूरा जो डिफ्यूजन करंट आपने दिया है वो डिफ्यूजन चार्जेस डिफ्यूजन दिया है वो खत्म हो जाएगा, सिर्फ माइनॉरिटी जो थर्मल इक्विलिब्रियम के कारण है वो बचेगा। अरे सर ये खत्म हो जाएगा तो फिर ये पास कैसे करते रहेगा, इसके पास भी तो इलेक्ट्रॉन्स ऐसे ढेर सारे थोड़ी हैं। तो यार ये बैटरी क्यों लगाया हमने, ये बैटरी इसीलिए तो लगाया है कि यहाँ से जाए और ये डिफ्यूज हो जाए, रिकम्बाइन हो जाए और डिफ्यूजन लेंथ के बाद खत्म हो जाए, फिर जाए, फिर और ये सप्लाई करते रहे करते रहे करते, यहाँ से भी ये बैटरी होल सप्लाई करते रहे, इधर से इलेक्ट्रॉन सप्लाई करते रहे। तो इसलिए हमने बस उसको biasing दिया है ताकि ये सप्लाई करते रहे, बाकी का जो ये खेल है ये तो इसकी खुद की प्रॉपर्टी है कि डिफ्यूज करता है करंट, ठीक है। तो ये आई थिंक अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपको कि करंट कैसे फ्लो होता है। अब मैं बात करता हूं कि यहाँ पे करंट, इसके कारण से करंट क्या होगा। अब यहाँ पे कुछ होल्स हैं जो कि इधर जाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसके कारण से करंट होगा I due to holes in P side, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, I due to electrons in P side, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, I due to holes in N side at zero, यहाँ पे क्या एक्स, सम एक्स डिस्टेंस पे, यहाँ पे जीरो जंक्शन पे, और ये I due to electrons in P side at zero, ठीक है, क्योंकि ये कांस्टेंट है। अब सिमिलरली यहाँ पे करंट क्या होगा, I due to N in N side at some distance x, I due to P in N side at some distance x, ठीक है। तो ये आपको पूरा समझ में आ गया। अब मैं बात करता हूं कि करंट कितना है एक्चुअली, यार ये तो बताओ कोई करंट कितना है एक्चुअली। तो देखो करंट क्या होगा, पी साइड में इन दोनों का एडिशन होगा, जंक्शन पे इन दोनों का एडिशन होगा और एन साइड पे इन दोनों का एडिशन होगा, ठीक है। तो अब मुझे बताओ ये तीनों करंट सेम होने चाहिए, क्यों, क्यों सेम होगा? अरे ये सीरीज में है भाई, बेसिक इलेक्ट्रिकल थोड़ी चेंज हो जाएगा, ये सीरीज में है, तो जितना करंट यहां से तुम भेजोगे उतना करंट यहां पहुंचना ही चाहिए, हवा में गुल तो होगा नहीं क्योंकि और कुछ दूसरा इसको पाथ है ही नहीं, ठीक है। तो आई, ये मैं अपना नॉर्मल कर लेता हूं, I P side is equal to I junction is equal to I N side, ठीक है। तो ये हमेशा ट्रू है। तो अब देखो, अच्छा मुझे एक, एक होमवर्क है आपके लिए, ठीक है, ये एक होमवर्क ले लो। यहां पे मैंने क्या किया, पी एन जीरो के बाद से ये रिड्यूस हो रहा है, ठीक है, ये हमको पता है क्योंकि क्यों रिकम्बाइन हो रहा है। आप मुझे बताओ कि यहां पे तो मेजोरिटी है इलेक्ट्रॉन्स, तो यहां पे मैंने ऐसे क्यों ड्रॉ किया है, मतलब टर्मिनल के पास ये बहुत ज्यादा रहेगा और जैसे जैसे जंक्शन में आएगा वो कम हो जाएगा, ऐसा क्यों होगा भाई? इसका कंसंट्रेशन तो कांस्टेंट भी रह सकता था, ठीक है, इसका कंसंट्रेशन तो कांस्टेंट भी रह सकता था क्योंकि ये तो मेजोरिटी है, इसमें तो ढेर सारे हैं, इसका क्यों इतना वेरी कर रहा है? ये माइनॉरिटी का तो समझ में आ रहा है कि ये कम होते जाएगा, मेजोरिटी का क्यों हो रहा है? ठीक है, तो ये मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ कि मेजोरिटी का कम क्यों हो रहा है, खुद के इलाके में भी बेचारा कम हो रहा है, ये क्यों हो रहा है ये बताओ, ठीक है। तो अब मैं बात कर रहा हूं ये करंट की, तो करंट मैं अगर एक भी जगह का निकाल लिया तो सबका निकाल लिया, तो मैं जंक्शन का करंट निकालता हूं, ठीक है, क्योंकि ये आसान है, क्योंकि मुझे ये P N zero N P zero पता है, ये बाकी वेरिएबल्स हैं, आई डोंट लाइक वेरिएबल्स, मुझे कांस्टेंट चीजें पसंद है। तो आई जंक्शन क्या हो जाएगा, is equal to I N P zero plus I P N zero, ये हो गया हमारे पास, ये करंट है, ठीक है। तो अब यहां से मैं क्या लिख सकता हूं, अब ये आई क्या है, ये डिफ्यूजन है, ठीक है, ये ड्यू टू डिफ्यूजन हो रहा है। तो अब इसको मैं ऐसे लिखता हूं कि ये जो हमें पता है, ये जे एन को मैं कैसे लिख सकता हूं, minus Q D N del N by del X, ठीक है। अब ये माइनस कहां से आया, प्लस कहां से आया, देखो एक तो मैं सबसे पहले बताऊं, ये मैं ऑलरेडी दो लेक्चर पहले समझा चुका हूं, बट ठीक है यार तुम पढ़ते नहीं हो तो मैं फिर से समझा देता हूं, मैं क्या करूं। तो माइनस क्यू कैसे आया कि देखो डेल एन बाई, इसके लिए तीन, हम मैं फिर से बता रहा हूं, पहले भी बताया, इसके लिए तीन निगेटिव्स आते हैं, del N by del X का एक निगेटिव आएगा, ठीक है, क्यू का एक निगेटिव आएगा, और ये जो है, ये जो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं वो क्या हो रहे हैं, एन टू पी हो रहे हैं, तो ये निगेटिव साइड हो रहे हैं। हमारे लिए पॉजिटिव क्या है, ये पॉजिटिव एक्सिस है इधर, ये इधर निगेटिव एक्सिस है, तो इलेक्ट्रॉन्स इधर फ्लो हो रहे हैं, तो इसके लिए ये तीन निगेटिव्स आएंगे, तो तीन निगेटिव क्या बन जाएगा, एक निगेटिव हो जाएगा, ठीक है। अब जेपी क्या हो जाएगा, JP ये हो जाएगा Q D P del P by del X. ये Q की जगह E भी लिख सकते हो, ठीक है, मैं E लिख देता हूं क्योंकि मैंने पिछले लेक्चर्स में E से समझाया तो तुम कंफ्यूज ना हो जाओ। तो ये E E लो भाई, ठीक है। अब इसके लिए क्या एक निगेटिव आता था, ये del P by del X वाला, और तो ये हाँ सॉरी यहाँ पे एक निगेटिव आएगा। क्यों आएगा एक निगेटिव? क्योंकि ये del P by del X का एक निगेटिव आएगा, ई का इसमें कोई निगेटिव नहीं आता है, ये पॉजिटिव ई है और डायरेक्शन पॉजिटिव है, तो इसमें एक ही निगेटिव आएगा। तो इसमें थ्री निगेटिव आएंगे और इसमें एक निगेटिव आएगा, तो ये दोनों निगेटिव रहेंगे, ठीक है। तो यहां से क्या करंट हो जाएगा, I is equal to, I को क्या लिख सकते हैं, एरिया इंटू जे एन, तो ये एरिया E, ये माइनस, ठीक है, D N del N by del X plus D P del P by del X, ठीक है। अब आपको समझ में आ रही है del N by del X, del P by del X, हमने ऑलरेडी सॉल्व कर लिया ये सब चीजें, ठीक है। ये पिछले लेक्चर में क्या है, फिर से करूँ क्या? ठीक है फिर से कर देता हूँ, जाने दो, आप कंफ्यूज हो जाओगे, कहाँ पीछे के लेक्चर्स देखोगे जाके, मैं यहीं पे कर देता हूँ, ठीक है। तो del N by del X क्या है, अब देखो डेल एन क्या है, यही तो सबसे बड़ा सवाल है। डेल एन क्या है, ये देखो, ये जो इतना जो गैप है ना, इधर इस साइड, सॉरी इस साइड देखो, ये जो इतना गैप है यहां से लेके यहां तक, ये आपका डेल एन है, यही तो चेंज हुआ ना, यही तो डिफ्यूज हुआ ना, सॉरी ये यहां से है, हाँ ऊपर है थोड़ा। तो ये क्या है हमारे पास, तो सबसे पहले मैं एन डिफाइन कर देता हूं, तो जो एन है आपका वो ये है, ठीक है। तो ये एन क्या है आपके पास, एन है आपके पास NP, n is equal to, इसको मैं क्या लिख क्या लिखता हूं, एनपी ऑफ जीरो डैश, इससे डिनोट करता हूं ना अपने नॉर्मल वाले ग्राफ में, और इसको मैं क्या डिनोट करता हूं, NP zero minus NP zero, ठीक है, NP zero minus NP zero. तो एनपी जीरो क्या, ये थर्मल इक्विलिब्रियम के केस में और ये डिफ्यूजन के कारण है, ये टोटल है, टोटल माइनस थर्मल वाला is equal to due to diffusion, ठीक है। तो अब ये क्या लिख सकता हूं, ये टोटल करंट क्या आता है, NP zero e to the power minus X upon L P, ये ऐसे आता है, ठीक है। तो अब यहां से मैं क्या लिख सकता हूं, ये देखो, रुको मैं इसको दूसरे फॉर्म में लिखता हूं और अच्छे फॉर्म में लिखता हूं तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ये देखो, ये एनपी जीरो है ना, इसको मैं ऊपर में आपको अगर याद हो तो मैंने एक इसको अच्छे से फॉर्म में लिखा था। ये एनपी जीरो क्या है, ये हमारे पास NP of zero e to the power VD upon eta VT है, क्योंकि ये डिफ्यूजन के केस में बढ़ गया है, ठीक है, ये बढ़ गया है। तो अब मैं इसको कैसे लिख सकता हूं, तो NP dash of zero is equal to NP zero यहां से क्या हो जाएगा कॉमन, और ये e to the power VD upon eta VT minus one. तो ये टोटल, ये ड्यू टू डिफ्यूजन क्या हो जाएगा टोटल, ये जो आपका ये है थर्मल इक्विलिब्रियम वाला है उसका ये मल्टीप्लिकेशन माइनस वन, ये हमें ये करंट के फॉर्म में ही है, ये करंट का फॉर्मूला है, जस्ट उसी को एज अ करियर कंसंट्रेशन के फॉर्म में मैंने लिख दिया है, ठीक है। ये सिंपल है, ऊपर से आप डिराइव करके भी निकाल सकते हो। तो अब मुझे क्या करना है, ये del N by del X निकालना है। तो ये जो ये जो del N by del X है वो एक्चुअली यही तो है, ठीक है। तो ये del N by del X निकालना है। तो अब मैं क्या करूंगा, इसको एनपी, रुको, del N by del X को मैं इस तरह से लिख देता हूं, टोटल है ना अपना एन, तो n is equal to NP of zero, ठीक है, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, एनपी ऑफ जीरो का dash plus NP of zero, ठीक है। तो यहां से क्या आ जाएगा, NP of zero e to the power minus X upon L P plus NP of zero. अब इसका मुझे क्या लेना है, डेरिवेशन लेना है, ठीक है। ये सब पिछले लेक्चर्स में किया हुआ है, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा भगा के कर रहा हूं। तो n is equal to क्या हो जाएगा, del N by del X क्या हो जाएगा, ये माइनस साइन बाहर आएगा, minus one upon L P N P of zero e to the power minus X upon L P, ये तो कांस्टेंट है तो ये जीरो हो जाएगा। तो अब ये क्या, ये सेम टर्म बाहर आ जाएगी, ठीक है। तो ये minus N P dash of zero upon L P ये आ गया। तो अब ये माइनस टर्म बाहर आती है, इसलिए तो माइनस टर्म वहां बाहर लेते हैं क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाता है। याद आ रहा है कुछ जो बता रहा हूं, धीरे धीरे याद आ रहा है पिछले लेक्चर्स के, ठीक है। ये सब एप्लीकेशन में आ रहे हैं हमें, इसलिए मैं ये पूरे सीरीज में लेक्चर्स ले रहा हूं। तो यहां से जो टोटल आई है वो क्या हो जाएगा, ए ऑफ क्यू, ठीक है, डी डी पी, यहाँ पे डी एन पहले लिख देता हूं मैं, ठीक है, यहाँ पे D N N P dash of zero upon L N, ठीक है, ये माइनस कैंसिल कर दिया है क्योंकि ये माइनस आ रहा है यहाँ पे, plus D N sorry D P, क्या कर रहा हूं मैं, हाँ D P P N dash of zero upon L P, ठीक है, ये इस तरह से लिखा। अब N P dash of zero और P N dash of zero को मैं किससे रिप्लेस कर सकता हूं, तो हमें पता है ये P N dash of zero is equal to P N zero e to the power V D upon eta V T minus one, ये अभी अभी हमने डिराइव किया है, ठीक है। N P dash of zero is equal to N P zero e to the power V D upon eta V T minus one. तो ये यहां से क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा कॉमन होके बाहर निकल जाएगा। तो यहां से मैं करंट का इक्वेशन क्या लिख सकता हूं फाइनली, तो यहां से मैं करंट का इक्वेशन लिख सकता हूं I is equal to A Q ये D P P N zero by L P plus D N N P zero by L N e to the power V D upon eta V T minus one, ठीक है, तो माइनस वन। तो यहां से अब मेरे पास करंट का फॉर्मूला क्या है, I of I is equal to I zero e to the power V D upon eta V T minus one. तो अगर मैं इससे कंपेयर करूं तो क्या बन के आता है, ये जो आई नॉट है, आई नॉट का फॉर्मूला बन के आता है A Q D P P N zero upon L P plus D N N P zero upon L N. ये पूरा का पूरा हमारे पास आई जीरो का एक एक्सप्रेशन बन के आता है, सॉरी ऊपर चला गया, ये आई जीरो का एक एक्सप्रेशन बन के आता है, ये आई जीरो, ठीक है। तो ये आई जीरो क्या है actually, I zero reverse saturation current है, जो कि हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि रिवर्स सैचुरेशन होता क्या है, बट अभी के लिए आपको इतना तो पता ही है कि ये ड्रिफ्ट करंट है, ठीक है, ये एक काइंड ऑफ ड्रिफ्ट करंट है। तो हम रिवर्स बायस जब पढ़ेंगे ना तो हम जानेंगे कि रिवर्स सैचुरेशन है क्या एग्जैक्टली में रिवर्स सैचुरेशन करंट। बट अभी तो इतना समझ में आ ही गया आपको कि जब कुछ भी नहीं लगा रहे हैं, जब जब वो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स के कारण जो फ्लो हो रहा है करंट वो आई जीरो है, ठीक है। और थर्मल इक्विलिब्रियम में भी ये करंट फ्लो होता था हमेशा, ठीक है, बट ये माइनस ये डिफ्यूजन ड्रिफ्ट इक्वल होते थे तो ये कैंसिल आउट हो जाता था। तो इसलिए इस करंट का बहुत महत्व है, क्योंकि इक्विलिब्रियम के केस में भी ये दोनों साइड से फ्लो होता है ये करंट, तो इसलिए रिवर्स सैचुरेशन करंट का इसलिए बहुत महत्व है, ठीक है। तो आई होप ये लेक्चर आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा। मैंने बहुत सारे मिसकंसेप्शंस को इसमें तोड़ने की कोशिश की है और बहुत ही ट्रू मैनर में forward bias कैसे काम करता है वो है। फिर फाइनली थोड़ा मैथमेटिक्स का डेरिवेशन बताया है। आ, ये सब ज्यादा काम का नहीं भी लगे तो ये करंट तो भैया ये जो इक्वेशन है ये आपको जिंदगी भर काम आएगा।
कोई भी डिवाइस उठा लो, ट्रांजिस्टर, डायोड, ये करंट तो काम आएगा क्योंकि ये एक्चुअली जंक्शन का करंट है, ये जंक्शन का बिहेवियर है। तो जहां भी ये जंक्शन वहां पे ये तो फेनोमेना होना ही है। ओके, तो होप सो आपको ये लेक्चर पसंद आया। आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए। हाँ, होमवर्क जो दिया है वो करंट ऐसा क्यों आ रहा है, ऐसा क्यों आ रहा है मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स में, उसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। नहीं समझ में आता है तो मुझसे पूछो यार, मैं हूं ना बताने के लिए। तब तक के लिए पढ़ाई लिखाई करते रहो, मेरे वीडियोस देखते रहो, सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को, लाइक करो मेरे वीडियोस को, दोस्तों से जरूर शेयर करो, ठीक है। तब तक के लिए take care, good bye, have a nice day.